नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास vulnerable group and human right part two. यहाँ पर जो डिस्कशन होगा वो CHILD यानी बच्चों पर होगा और इसको भी ये माना गया है कि भाई ये वीक ह्यूमन बींग्स हैं, है ना। तो ये एक क्लास ऑफ ह्यूमन बीइंग है जो कि वीक है, कमज़ोर है और इसको स्ट्रेंथन करने के लिए, इसकी प्रोटेक्शन के लिए कानून जो है वो बनाए जाने चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र जब से आई है उसने बहुत से ऐसे एफर्ट्स किए हैं जिससे कि बच्चों की जो स्थिति है उसको सुधारा जा सके। और इस सब के पीछे कारण जो था वो प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध थे, जहाँ पर कि बच्चों पर बहुत ज़्यादा जुल्म हुए, बहुत ज़्यादा चीज़ों को उनको सामना करने पड़ा जो कि उनके लिए फेवरेबल नहीं थी। और इसी के साथ जो स्थापना की गई यूनिसेफ की, जिसमें कि एक इमरजेंसी फंड बनाया गया बच्चों के लिए। यूनिसेफ की जो स्थापना की गई थी दोस्तों वो 1946 यानी 1946 को की गई थी जनरल असेंबली के द्वारा। और इसमें कहा गया था कि भाई आप खाना या और जो हेल्थ केयर या स्वास्थ्य से लेकर जो सामग्री है वो बच्चे और उनकी माताओं को प्रोवाइड करवाई जाए। और ये सब जो है उन क्षेत्र या एरिया में करने की ज़रूरत है जो कि द्वितीय विश्व युद्ध से प्रभावित रहे हैं। बाद में यूनिसेफ का जो मैंडेट या आदेश जो था वो डेवलपिंग कंट्री में वुमेंस और चिल्ड्रन की प्रोटेक्शन के लिए या उनके अपलिफ्टमेंट के लिए एक्सटेंड किया गया। 1953 में जो इसको परमानेंट सिस्टम था यूनाइटेड नेशन का उसका एक पार्ट बना लिया गया और इसमें से जो वर्ड इंटरनेशनल और इमरजेंसी थे उनको रिमूव कर दिया गया। नेक्स्ट है friend, universal declaration of human right जो था उसका आर्टिकल 25 पैरा 2 के अंदर भी इस तरह की बातें की गई, जहां पर बच्चों के लिए स्पेशल केयर असिस्टेंस की बात की गई, चाहे वो लॉफुली मैरिज जो है उससे पैदा हुई हो या फिर आउट ऑफ मैरिज, है ना, शादी नहीं होती है तब भी बच्चे हो जाते हैं, तो उनको भी प्रोटेक्शन देने की बात इसमें की गई। नेक्स्ट है फ्रेंड हमारे पास 1959 की एक डिक्लेरेशन या घोषणा जो कि बच्चे के अधिकारों को या उसके राइट्स को लेकर की गई थी। और इसमें कहा गया था कि भाई चिल्ड्रंस हैं उनके right to protection, education, health care, shelter और गुड न्यूट्रिशन की जगह सारी चीज़ें होनी चाहिए। आगे है हमारे पास दोस्तों international covenant on civil and political rights 1966, जिसके कि अनुच्छेद 23 और 24 के अंदर जो बच्चों के अधिकार थे उनके बारे में बात की गई थी। 23 क्लॉज 4 के अंदर ये कहा गया था कि भाई जो मैरिज टूट जाती हैं, जिनका डिवोर्स हो जाता है, उनके जो बच्चे होते हैं उनका जो स्पेशल जो ध्यान रखना चाहिए, उनको प्रोटेक्शन देनी चाहिए और उनके लिए जो भी किया जा सकता हो वो करना चाहिए। और इसी में जो आर्टिकल 24 क्लॉज 1 है उसी के अंदर कहा गया है कि भाई ये जो राइट हैं चाइल्ड्स को, ये प्रोटेक्शन के फैमिली से मिलनी चाहिए, सोसाइटी से और स्टेट से मिलनी चाहिए और ऐसा देते वक्त किसी भी तरह का उसके साथ भेदभाव जो है वो नहीं होना चाहिए और जितने भी CHILD हैं उनको रजिस्टर्ड होना चाहिए, यानी कि उनका बर्थ जो होता है वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। और इसी के साथ जो है हर CHILD है उसके पास नेशनैलिटी या राष्ट्रीयता को एक्वायर करने का भी राइट होना चाहिए। आगे चलते हैं तो हमारे पास है international covenant on economic, social and cultural rights, जो कि अंडर आर्टिकल 10 जो है वो बात करती है चिल्ड्रन की केयर की और उनकी एजुकेशन की, कि वो जो है होनी चाहिए, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरह उसको निभाना पड़ेगा। और इसी के अंदर आर्टिकल टेन क्लॉज टू के अंदर बात की गई है कि जो बच्चे हैं जब वो माँ के पेट में होते हैं तब भी माँ का ख्याल रखना चाहिए ताकि बच्चे की भी केयर हो सके और उनके बर्थ लेने के बाद या जन्म लेने के बाद भी उनका ध्यान रखना चाहिए। और इसमें क्या है, जब माँ प्रेग्नेंट होती है या गर्भवती है तो उसको लीव या छुट्टी का प्रबंध जो है वो भी करना चाहिए। नेक्स्ट इसी में आर्टिकल टेन क्लॉज थ्री के अंदर कहा गया है कि भाई बच्चे जो हैं या यंग जो हैं उनको असिस्टेंस देनी चाहिए, उनको मदद करनी चाहिए बिना किसी भेदभाव के, ठीक है जी। और उनको क्या है, किसी तरह का कोई आर्थिक या सामाजिक शोषण जो है उनका नहीं होना चाहिए। तो अभी तक आपने देखा कि जो बच्चे के अधिकार हैं उनकी बात की गई यूडीएचआर के अंडर की गई, और इसके साथ ही जो आईसीसीपीआर और आईसीईएससीआर के अंडर बात की गई उसके लिए एक डिक्लेरेशन भी हुई। पर ये जितने भी थे वो बाइंडिंग नहीं थे, यानी कि इनको लागू नहीं किया जा सकता था। इसीलिए कन्वेंशन, जिसको कि convention on the right of child के नाम से जाना जाता है, ये जो थी वो 1989 को अडॉप्ट की गई और इसको लागू किया गया 1990 को। तो इसे फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट भी कहा जाता है जो कि राइट्स ऑफ CHILD के ऊपर था, और इसको bill of rights for the children के नाम से भी जाना जाता है। और साथ ही इसी कन्वेंशन के अंडर यानी कि आर्टिकल वन के अंडर ये भी डिफाइन किया गया है कि भाई CHILD क्या होगा। तो CHILD से यहाँ उनका अभिप्राय या अर्थ है कि वो व्यक्ति जो कि 18 साल से नीचे की उम्र का हो उसे CHILD माना जाएगा, अनलेस अनटिल कि उसका अपना म्यूनसिपल लॉ जो है उससे कम की लिमिट तय करता है। यानी कि जो म्यूनसिपल लॉ है या किसी देश का लॉ है वो 17 साल का भी बता सकता है, किसी CHILD को 16 साल का भी बता सकता है। तो उस केस में फिर उसको वही माना जाएगा, 16 या 17 जो भी उसका म्यूनसिपल लॉ जो है वो डिसाइड करता है।
इसी कन्वेंशन के कुछ आर्टिकल जो है उनको हम देखते हैं। सबसे पहले है हमारे पास आर्टिकल सिक्स पैरा वन, जिसमें कि स्टेट पार्टी कहती हैं कि हर CHILD जो है उसको जीवन का अधिकार जो होगा स्वतः ही होगा, इनहेरेंटली होगा। नेक्स्ट है आर्टिकल सेवन पैरा के अंदर कि भाई जो CHILD है उसके पास अपना जन्म का पंजीकरण जो है उसका अधिकार भी है और नेशनलिटी या राष्ट्रीयता को एक्वायर करने का अधिकार भी है। नेक्स्ट है आर्टिकल थर्टीन पैरा वन, जिसमें कहा गया है कि उसके पास अपने विचारों को व्यक्त करने का या आइडिया जो है उसको देने का, रिसीव करने का वो भी अधिकार उसके पास है। आगे है हमारे पास अनुच्छेद चौदह पैरा वन, जिसमें कि हमारे पास विचारों की स्वतंत्रता, कॉन्शियस और धार्मिक स्वतंत्रता है। उसके बाद पैरा वन आर्टिकल फिफ्टीन जो है वो है, जिसमें कि एसोसिएशन या ऑर्गेनाइजेशन बनाने का अधिकार आ गया या इकट्ठे होना पीसफुली शांतिपूर्वक उसकी भी स्वतंत्रता है। आगे है हमारे पास आर्टिकल सिक्सटीन पैरा वन, जिसमें कि निजता का अधिकार, परिवार का अधिकार, कॉरस्पॉन्डेंस या कम्युनिकेशन का अधिकार, या फिर अपना जो मान सम्मान है उस पर किसी तरह का कोई अटैक ना हो उसका भी अधिकार जो एक बच्चे के पास होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास आर्टिकल ट्वेंटी पैरा वन, जिसमें कि जो एक पारिवारिक वातावरण है उसके अधिकार की बात की गई है। स्पेशल प्रोटेक्शन या असिस्टेंस है ना, किसी तरह की सुरक्षा या मदद जो है उसके अधिकार की बात की गई है। उसके बाद है आर्टिकल 26 पैरा वन जिसमें कि बेनिफिट ऑफ सोशल सिक्योरिटी की बात की गई है, social insurance according to the national law, यानी कि जो भी आपका म्यूनसिपल लॉ या देश का लॉ है उसके अकॉर्डिंगली ये चीज़ें होनी चाहिए। आगे है हमारे पास अनुच्छेद 27 पैरा वन जिसमें कि कहा गया है कि जो आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है या जीवन स्तर है वो अच्छा होना चाहिए, जिसमें कि बच्चे का आप physically, mental, spiritual, social development जो है वो हो सकती हो। आगे है हमारे पास आर्टिकल 28 पैरा वन जिसमें कहा गया है कि भाई शिक्षा का अधिकार होना चाहिए, प्राइमरी शिक्षा फ्री होनी चाहिए, हायर एजुकेशन या हायर जो स्टडी है वो जो है एक्सेसिबल होनी चाहिए हर किसी को, यानी कि सभी को वो मिलनी चाहिए। नेक्स्ट है आर्टिकल 30 जिसमें कहा गया है कि बच्चा अगर माइनॉरिटी को बिलोंग करता है तो उसका जो कल्चर एंजॉय करने का जो राइट उसके पास होना चाहिए, वो उसको अपना सकता हो, उसको प्रैक्टिस कर सकता हो जो उसका रिलीजन है, और जो अपनी लैंग्वेज है उसको भी वो यूज़ कर सकता हो। नेक्स्ट है हमारे पास आर्टिकल 31 जिसमें कहा गया है कि भाई बच्चे के पास रेस्ट करने का, छुट्टी का, खेलने का या पार्टिसिपेशन करने का कल्चरल लाइफ में ये सब अधिकार होने चाहिए और इसमें हमें इनकरेज करना चाहिए ताकि उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके कल्चरल, आर्टिस्टिक, रिक्रिएशनल या लेजर जो है उसकी एक्टिविटी। नेक्स्ट आर्टिकल 32 है दोस्तों जिसमें कि चाइल्ड लेबर का जो एक्सप्लोइटेशन है उसके अगेंस्ट राइट की बात की गई है कि बच्चे के पास ये भी राइट है कि जो बाल मजदूरी है उसमें जो शोषण किया जाता है वो उसके अगेंस्ट भी आवाज़ उठा सकता है, जो वो जो राइट उसके पास है। अगला जो अनुच्छेद है वो 34 है जिसमें कि सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन या यौन शोषण जो होता है उसके अगेंस्ट अधिकार दिया गया है या फिर सेक्सुअल अब्यूज़ भी इसके अंडर आता है। नेक्स्ट है हमारे पास दोस्तों implementation procedure under this convention कि भाई ये कन्वेंशन तो बन गई पर इसमें जो लागू करना हो इस सिस्टम को तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है। तो इसमें एक कमेटी है जिसमें कि आर्टिकल 43 के अंडर 10 एक्सपर्ट होंगे जो कि अभी 18 हो चुके हैं, 1995 में ये बढ़ चुके थे और ये जो होंगे एक्सपर्ट वो 4 साल के लिए चुने जाएंगे और इनका री इलेक्शन भी हो सकता है अगर वो नॉमिनेट किए जाते हैं अपनी कंट्री के द्वारा, और सीक्रेट बैलेट के द्वारा ये चुने जाएंगे। जो हर स्टेट पार्टी है वो एक पर्सन को अपने नेशनल में से जो नॉमिनेट कर सकती है और इसमें इक्वल ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन होगा, यानी कि इस तरह से चुनाव किया जाएगा कि हर पार्ट को ग्लोबली मौका मिल सके। जितनी भी स्टेट पार्टी होंगी वो क्या करेंगी, थ्रू सेक्रेटरी जनरल जो एक रिपोर्ट सबमिट करेंगी कमेटी को कि भाई उन्होंने क्या-क्या अडॉप्ट किया है मेजर्स को या क्या-क्या उन्होंने फैसले लिए हैं जिसके जरिए कि वो इस कन्वेंशन के अंडर जो प्रॉमिस किए गए हैं उनको फुलफिल कर सके। इस तरह की जो रिपोर्ट है वो डिटेल में होनी चाहिए, यानी कि प्रिसाइज नहीं होनी चाहिए। कमेटी जो है वो उनसे इससे रिलेटेड फर्दर इन्फॉर्मेशन जो है उसकी डिमांड भी कर सकती है अगर उनको इसको लागू करना पड़े। और इसके साथ है कमेटी जो है वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी जनरल असेंबली को, किसके जरिए, इकोनॉमिक सोशल काउंसिल के जरिए, अबाउट इट्स एक्टिविटी कि भाई इसने क्या एक्टिविटीज़ की हैं। आगे कहा गया है कि कमेटी जो है वो रेकमेंड कर सकती है जनरल असेंबली को कि वो सेक्रेटरी जनरल को रिक्वेस्ट करे कि वो अपने बिहाफ पर कोई स्टडी इस तरह की कंडक्ट करे जिसमें कि चाइल्ड से लेकर स्पेसिफिक इशू जो हैं उनको लेकर कोई रिसर्च हो या उसमें सजेशन हो या कोई जनरल रिकमेंडेशन हो तो उनको भी कंसीडर किया जाए। नेक्स्ट है दोस्तों इस कन्वेंशन का फर्स्ट ऑप्शन प्रोटोकॉल जो कि बच्चों के लिए जो सशस्त्र जो संघर्ष है, है ना, जिसे आर्म्ड कन्फ्लिक्ट कहा जाता है, उसको लेकर गाइडलाइंस बनाता है। और ये जो है अडॉप्ट किया गया था 2000 को। इसके आर्टिकल वन के अंडर ये बात कही गई थी कि जितनी भी स्टेट पार्टी हैं वो ये इंश्योर करेंगे कि वो मेंबर उनके आर्म फोर्सेस के जिनकी उम्र या जिनकी आयु जो है वो 18 से नीचे है, वो डायरेक्टली किसी तरह के संघर्ष में या हॉस्टिलिटीज़ में इन्वॉल्व ना हो। नेक्स्ट इसके आर्टिकल दो में कहा गया है कि जितनी भी स्टेट पार्टी हैं वो इस बात को इंश्योर करेंगी कि 18 साल से नीचे जो लोग हैं या जो बच्चे हैं उनको ज़बरदस्ती जो है आर्म्ड फोर्स में रिक्रूट ना किया जाए। आर्टिकल तीन के अंदर कहा गया है कि जितनी भी स्टेट पार्टी हैं वो जो वॉलेंट्री रिक्रूटमेंट है उसकी जो एज है उसको थोड़ा ऊपर उठाएँ और ये जो है वो अकॉर्डिंग टू जो प्रोविज़न है सीआरसी की आर्टिकल 38 पैरा तीन के अकॉर्डिंगली किया जाए। पर फिर भी अगर इस तरह के व्यक्ति की जो कि अठारह साल से नीचे है उसकी रिक्रूटमेंट की जाती है तो कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, जिसमें से कि उसकी रिक्रूटमेंट या भर्ती जो है वो अपनी इच्छा से होनी चाहिए। इसमें माता पिता या गार्डियन जो भी है उसकी सहमति होनी चाहिए। उसको nature of the duty explain करना पड़ेगा कि भाई आपको क्या काम करना पड़ सकता है। उसका जो एज प्रूफ है वो होना चाहिए कि भाई कोई आइडेंटिटी कार्ड या इस तरह की चीज़ भी होनी चाहिए, तो इन बातों का ध्यान उसमें रखना पड़ेगा। नेक्स्ट है कि पार्टी जो है उसको इस प्रोटोकॉल का इम्प्लीमेंटेशन या लागू जो है उसको भी इंश्योर करना पड़ेगा। और इसी के साथ इस प्रोटोकॉल के लागू होने के दो साल के अंदर अंदर जो पार्टी है उसको एक रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ेगी कमेटी को कि भाई इसके जो एफर्ट है इम्प्लीमेंटेशन को लेकर वो क्या है। जहाँ तक बात है इस प्रोटोकॉल के लागू होने की, तो वो जिस दिन इसके टेंस इंस्ट्रूमेंट हो जाएंगे या इसका रेटिफिकेशन दस देश कर देंगे, उस तारीख से तीन महीने के अंदर अंदर इसका कम इनटू फोर्स इसको लागू कर दिया जाएगा। पार्टी अगर चाहे तो अपने आप को अलग भी कर सकती है इस प्रोटोकॉल से इवन आफ्टर गिविंग रेटिफिकेशन, पर ऐसा करने के लिए उसको रिटर्न में नोटिफिकेशन देना पड़ेगा secretary general of the United Nation को। नेक्स्ट है हमारे पास सेकंड ऑप्शन प्रोटोकॉल जो कि सीआरसी का ही था और इसमें sale of children, child prostitution या चाइल्ड पोर्नोग्राफी की बात की गई। इस ऑप्शनल प्रोटोकॉल का आर्टिकल वन जो था उसमें कहा गया था कि स्टेट पार्टी जो है वो प्रोहिबिट करेंगी सेल ऑफ द चिल्ड्रन, जहाँ में बच्चों को बेचा जाता है या जो बच्चों से वेश्यावृत्ति करवाई जाती है या फिर पोर्नोग्राफी जो है उनसे करवाई जाती है, इन सबको वो प्रोहिबिट करेगी। टर्म सेल ऑफ चिल्ड्रन से क्या मतलब है वो भी इसमें डिफाइन किया गया है, जिसमें कहा गया है कि किसी भी तरह को कोई एक्ट ट्रांजैक्शन जिसमें कि बच्चे को ट्रांसफ़र किया जाता है एक पर्सन से या ग्रुप से दूसरे पर्सन या दूसरे ग्रुप को किसी लेन देन के लिए, पैसे के लिए या फिर किसी और कंसिडरेशन के लिए किया जा सकता है। चाइल्ड प्रोस्टिट्यूशन क्या है उसको भी डिफाइन किया गया है, जिसमें कि कहा गया है कि बच्चे का यूज़ करना किसी तरह की सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के लिए, और इसमें भी कोई रेमुनरेशन, कोई पैसा या इस तरह की चीज़ हो सकती है या कोई और अपनी तरह का कंसिडरेशन भी उसमें हो सकता है। चाइल्ड पोर्नोग्राफी को भी डिफाइन किया गया, जिसमें कि कहा गया कि किसी भी तरह का रिप्रेजेंटेशन या दर्शाना किसी भी मीन के जरिए, चाहे वो प्रिंट हो चाहे इलेक्ट्रॉनिक हो, और इसमें जो है बच्चा है उसको किसी तरह की सेक्सुअल एक्टिविटी में दिखाना, उसका रिप्रेजेंटेशन करना, या फिर उसका कोई पार्ट हो जो कि सेक्सुअली पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता हो, वो भी इसके अंडर कंसीडर किया जाएगा।
फर्दर ये कहा गया कि जितनी भी स्टेट पार्टीज़ हैं वो इंश्योर करें कि फॉलोइंग जितने भी एक्ट्स एंड एक्टिविटी हैं वो उनके लॉ के अंडर कवर हों, जिसमें कि कहा गया कि किसी भी तरह का बच्चे को देना या उसको एक्सेप्ट करना किसी भी मीन्स के ज़रिए उसके यौन, यौन शोषण के लिए या सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के लिए, या फिर बच्चा जो है उसके जो अंग हैं जैसे फेफड़ा, लीवर, किडनी, इन सब चीज़ों के लिए, या engagement of the child in the forced labour, या फिर उसका कोई बाल मजदूरी जो करवाई जाती है ज़बरदस्ती उसमें कोई इन्वॉल्वमेंट हो तो उससे रिलेटेड लॉ भी जो स्टेट्स को बनाने पड़ेंगे। और साथ में इसमें चाइल्ड प्रोस्टिट्यूशन में भी कहा गया है कि उसको लेकर अगर बच्चे को किसी को दिया जाता है या लिया जाता है या प्रोक्योर किया जाता है तो उस चीज़ के लिए भी लॉ बनाना चाहिए। और ये जितने भी ऑफेंस अबव मेंशन बताए गए हैं इनको लेकर जो डोमेस्टिक लॉ है वो भी बनने चाहिए अगर इनकी अटैम्प्ट की जाती है, है ना, कोशिश की जाती है पर वो कामयाब नहीं होते हैं तो उसके लिए भी डोमेस्टिक लॉ में प्रोविज़न होनी चाहिए।
जितनी भी स्टेट पार्टी हैं वो अबव मेंशन्ड जो एक्ट या ऑफेंसेस हैं उनके लिए इस तरह की प्रोविज़न तैयार करेंगी कि उनको पीनलाइज किया जा सके या उनकी सज़ा जो है वो दी जा सके। और साथ में ये भी कहा गया है कि अगर आपको किसी बच्चे को गोद लेना है तो उसके लिए जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कानूनी जो इंस्ट्रूमेंट हैं या डॉक्यूमेंट हैं या रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंगली वो किया जाए। स्टेट पार्टी को ये भी कहा गया है कि भाई जो प्रेजेंट प्रोटोकॉल के अंदर जितने भी चीज़ें बताई गई हैं उनको आप मजबूत करेंगी, लागू करेंगी, उनको फैलाएंगी, लोगों को बताएंगी एडमिनिस्ट्रेटिव सोशल पॉलिसीज़ और प्रोग्राम के ज़रिए, ताकि इन सब ऑफेंसेस को रोका जा सके। जनता में जागरूकता फैलाई जाए, खासकर बच्चों में, जो कि एजुकेशन के ज़रिए हो सकती है, ट्रेनिंग के ज़रिए हो सकती है कि भाई इसके क्या-क्या दुष्परिणाम हैं इन ऑफेंसेस के जो कि प्रेजेंट प्रोटोकॉल के अंडर बताए गए हैं। और साथ में जो भी प्रेजेंट प्रोटोकॉल के अंदर ऑफेंसेस बताए गए हैं अगर इनके कोई विक्टिम है तो उनके लिए फिर सोशल इंटीग्रेशन यानी कि सामाजिक तौर पे उनको अपने में मिलाना और उनका जो फिजिकल या शारीरिक या मनोवैज्ञानिक स्तर पर जो रिकवरी है उसके लिए भी प्रयास किए जाने चाहिए। नेक्स्ट है कि जो कंपनसेशन है या मुआवजा है, डैमेजेस जो भी विक्टिम को होते हैं उसके लिए भी प्रोविज़न की जा सकती है उनसे जो कि रिस्पॉन्सिबल हों इस सब के लिए। और साथ ही साथ किसी तरह की जो भी ये ऑफेंसेस बताए गए हैं इस प्रोटोकॉल के अंदर उनका प्रचार या प्रसार या प्रोडक्शन जो है उस पर भी रोक लगानी चाहिए। नेक्स्ट है फ्रेंड हमारे पास third optional protocol of the convention of right to child जो कि कम्युनिकेशन प्रोसीजर को लेकर था। अडॉप्शन इसका 2011 को और कम इनटू फोर 2014 को हुआ था। इस प्रोटोकॉल में जो इंडिविजुअल कंप्लेंट सिस्टम है उसकी बात की गई थी कि व्यक्तिगत तौर पर अगर कोई बच्चा या बच्चों का समूह जो है वो कंप्लेंट करना चाहता है तो उसके लिए प्रोविज़न पहले की कन्वेंशन या प्रोटोकॉल जो दो हुए हैं उनमें नहीं थी।
तो इस तरह से ये जो डिफेक्ट था वो इस प्रोटोकॉल ने दूर किया और इसमें ये बात कही गई कि इस तरह का कोई भी कम्युनिकेशन या कंप्लेंट हो तो वो एनोनिमस या गुमनाम नहीं होनी चाहिए। एक बार जब कम्युनिकेशन या कंप्लेंट जो है वो कमेटी के पास पहुंच जाती है तो कमेटी जो है उस स्टेट को या उस स्टेट पार्टी के पास जो है वो कॉन्टैक्ट कर सकती है और एक रिक्वेस्ट कर सकती है स्टेट को कि भाई आप इसमें जो भी बनती कार्रवाई है वो करें। इस प्रोटोकॉल के अंडर एक इंक्वायरी प्रोसीजर जो है उसको भी बताया गया है, जिसको प्रोवाइड करवाया गया है, जिसके जरिए कि जो कमेटी है एक सीक्रेट या कॉन्फिडेंशियल इन्वेस्टिगेशन जो है वो स्टार्ट करवा सकती है अपने मेंबर्स के द्वारा। नेक्स्ट है हमारे पास चाइल्ड लेबर।
आईएलओ यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने एक प्रोग्राम कंडक्ट किया था जिसे international programme on the elimination of child labour या आईपीईसी के नाम से जाना जाता था। ये एक वैश्विक प्रोग्राम था और इसकी शुरुआत जो थी वो दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। इंडिया जो था वो उसकी फर्स्ट कंट्री बना जिसने किसको ज्वाइन किया था 1992 में। दीर्घकालीन जो उद्देश्य था इस आईपैक का वो था कि भाई जो चाइल्ड लेबर है या जो बाल मजदूरी है उसको अबोलिश करना, उसको ख़त्म करना। और जहाँ तक इसके इमीडिएट ऑब्जेक्टिव थे वो फॉलोइंग है। और इसमें सबसे पहले था आईएलओ या एनजीओ जो थी उनकी कैपेबिलिटी या क्षमता को बढ़ाना ताकि वो इस तरह के डिज़ाइन कर सकें चीज़ों को जिसको कि इम्प्लीमेंट और इवेल्युएशन कर सके प्रोग्राम का जो कि बाल मजदूरी से रिलेटेड हो। नेक्स्ट है राष्ट्रीय स्तर पर या कम्युनिटी लेवल पर इस तरह के मॉडल सेटअप करना जिनसे कि आप कह सकें कि भाई इनसे हम जो चाइल्ड लेबर है उसको अबॉलिश कर सकते हैं। और इसमें क्रिएशन ऑफ अवेयरनेस यानी जागरूकता फैलाना और सामाजिक स्तर पर एक मोबिलाइजेशन करना जिससे कि चाइल्ड लेबर जो है उसको एलिमिनेट किया जा सके, वो भी इंक्लूड है। और नेक्स्ट है फ्रेंड, आईएलओ के द्वारा एक और ट्रीटी अडॉप्ट की गई थी जिसे worst form of child labour convention के नाम से जाना जाता था, जिसको कि 1999 में अडॉप्ट किया गया और इसका कम इनटू फोर्स 2000 में हुआ। यानी कि सिंपली इसको कहें तो भाई कुछ इस तरह की लेबर्स या इस तरह की कार्य भी होते हैं जो कि बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकते हैं। इसके अंदर ये भी कहा गया कि भाई जितने भी तरह की चाइल्ड लेबर है उसको प्रोहिबिट करना है और उसको एलिमिनेट भी करना है, और इसके लिए जितनी स्टेट पार्टी है उनको इफेक्टिव यानी असरदार तरीके ढूंढने हैं, ऐसे तरीके जिनसे कि इसको ख़त्म किया जाए और ये जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी करना है। जहाँ तक बात करें चाइल्ड की, तो अगेन यहाँ भी ये कहा गया कि भाई जो 18 साल से नीचे होगा उसको चाइल्ड यहाँ पर माना जाएगा इस ट्रीटी या कन्वेंशन के लिए। वर्स्ट फॉर्म ऑफ लेबर या वो लेबर कौन सी हो सकती है जिससे कि बच्चों को बहुत ज़्यादा हानि हो सकती है, तो इसमें जो इंक्लूड किया गया उसमें स्लेवरी यानी दास प्रथा, सेल बेचना, trafficking again sale purchase, debt bondage, किसी की तरह को डेट लिया है तो उसमें बंधन में आप बच्चे को दे देते हो कि भाई मैंने आपसे कर्जा लिया था उसके बदले बच्चा दे रहा हूँ, या सर्फडम अगेन स्लेवरी फॉर्म आ गई, फोर्स या कंपलसरी लेबर, किसी तरह की ज़बरदस्ती से किसी से काम लेना बच्चे से, वो भी जो वर्स्ट फॉर्म ऑफ लेबर की कैटेगरी में आती है। नेक्स्ट इसमें जो दोस्तों इंक्लूड है वो है प्रोक्योरिंग यानी दलाली करना या चाइल्ड को ऑफर करना प्रोस्टिट्यूशन या वेश्यावृत्ति के लिए, फॉर पोर्नोग्राफी या पोर्नोग्राफिक परफॉर्मेंस, है ना, जो डिजिटल या प्रिंट मीडिया में भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें ऑफरिंग करना चाइल्ड को इलिसिट या गैर कानूनी एक्टिविटी के लिए, particularly for the production and trafficking of the drugs, यानी कि जो ड्रग्स के मामले हैं वहाँ पर अगर किसी तरह की कोई प्रोडक्शन की जाती है या ट्रैफिकिंग की जाती है तो उसमें भी जो एक उसको माना जाएगा कि वर्स्ट फॉर्म ऑफ लेबर है। नेक्स्ट जो है हमारे पास वर्ल्ड समिट फॉर चिल्ड्रन है 1990, जिसको कि 29 से 30 सितंबर 1990 न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में कन्वीन किया गया था और इसमें 71 हेड्स थे स्टेट्स और गवर्नमेंट के। इसमें एक डिक्लेरेशन या घोषणा भी अडॉप्ट की गई थी जिसे कि survival protection and development of children and a plan for action for implementing the declaration in the nineteen nineties के नाम से जाना जाता था।
और इसमें जो फर्स्ट टाइम ऐसा कहा जाता है कि ये हिस्ट्री में हुआ था कि समिट लेवल मीटिंग जो थी हेल्ड की गई थी, जो कि एक्सक्लूसिवली यानी कि स्पेसिफिकली वो जो चिल्ड्रन के इशू थे उनको ही एड्रेस करती थी। और इसी में कुछ एरियाज़ आइडेंटिफाई किए गए थे जहाँ पर कि एक्शन की रिक्वायरमेंट थी, जिसमें बाल स्वास्थ्य, परिवार की भूमिका, मूलभूत शिक्षा और साक्षरता, बच्चे और वातावरण, बच्चों की सुरक्षा, सशस्त्र संघर्ष में या गरीबी उन्मूलन और इस तरह से बहुत सी चीज़ें जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। और आगे इसमें जो लास्ट सेंचुरी थी हमारी, यानी कि बीसवीं शताब्दी का जो लास्ट दशक था, यानी कि 1990 से लेकर 2000 तक, एक गोल भी सेट किए गए कुछ इसमें कि भाई हम कुछ गोल सेट करते हैं और उनको अचीव करने की कोशिश करेंगे, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। उन्नीस सौ छियानवे में सेक्रेटरी जनरल जो थे यूनाइटेड नेशन के, उन्होंने जनरल असेंबली को बताया कि भाई बहुत सारी तरक्की की है हमने उन गोल को अचीव करने में जो कि हमने 1990 के दशक में रखे थे। आगे है हमारे पास दोस्तों General Assembly special session on children to explore challenges to youth development child's rights May 2002, यानी कि ये एक तरह का स्पेशल सेशन था जो जनरल असेंबली के द्वारा था और ये 2002 में किया गया था। इसमें जनरल असेंबली ने फर्स्ट टाइम ये डिसाइड किया था कि इस सेशन को होल्ड किया जाए जिसमें कि सिर्फ जो बच्चों से लेकर इशू हैं उनको डिस्कस किया जाए। ये होना था एक्चुअली 2001 में, पर न्यूयॉर्क में जो टेररिस्ट अटैक हुए थे 11 सितंबर को 2001 में, उसकी वजह से ये नहीं हो सका और इसलिए इसको जो हेल्ड किया गया फिर नेक्स्ट ईयर यानी 2002 में मई में, और ये अगेन न्यूयॉर्क में ही हेल्ड किया गया था। ये जो स्पेशल सेशन था ये एक तरह से फॉलोअप था जो नाइनटीन नाइनटी उन्नीस सौ नब्बे की वर्ल्ड समिट थी चिल्ड्रन पर, उसका कि भाई उसमें कितनी प्रोग्रेस की है, कहाँ हम फेल हुए हैं, कहाँ हम पास हुए हैं। तो इसने पूरी जो उसको रिव्यू किया था और renew the international commitment to children's right, और साथ में कि भाई हम दोबारा से ये प्लेज लेते हैं कि हम चिल्ड्रन राइट के लिए काम करेंगे। इसमें एक रेफरेंस डॉक्यूमेंट भी अडॉप्ट किया गया था जिसे we the children meeting the promises of the world summit for the children के नाम से जाना जाता था। And outcome of this document was a world fit for the children was adopted. और इसका आउटकम यानी कि इसका नतीजा जो था इस डॉक्यूमेंट का वो था a world fit for the children, एक ऐसी दुनिया जो कि बच्चों के लिए फिट हो, उसको अडॉप्ट इसमें किया गया था। तो इसी के साथ ये वीडियो जो है वो कंप्लीट होता है। दोस्तों CHILD को लेकर जो मेन प्रोविज़न थी उनको डिस्कस करने की मैंने कोशिश की। हालांकि इस पर बहुत से सवाल भी उठते हैं कि भाई एक प्रोग्राम जो है वर्ल्ड के हर CHILD पर किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जा सकता है, पर अगर आप देखेंगे तो कुछ दशक जो है हमारे पीछे उसमें बहुत सारी प्रोग्रेस हुई है। आज से बीस पच्चीस साल पहले इंडिया में, भारत में जो बच्चे थे उनके साथ मार पिटाई की जाती थी स्कूलों में, जो कि अभी आपको नहीं देखने को मिलेगी। तो ये भी एक तरह से जितने भी इंटरनेशनल एफर्ट किए गए हैं चिल्ड्रन के लिए, ये उन्हीं का परिणाम है। धन्यवाद।